नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
corona से सहमा बाजार, सेंसेक्स एक हजार चार सौ उनपचास अंक टूटने के बाद आठ सौ इकहत्तर अंक के नीचे बंद। और चुनिंदा खाद्य तेलों में तेजी, मूंग दाल सस्ती, गुड़ चीनी स्थिर।
देश की मैन्युफैक्चरिंग गतिविधियों की रफ्तार में फिर सुस्ती आ गई है। कोविड 19 के बढ़ते मामलों की वजह से देश के कई हिस्सों में फिर लॉकडाउन लगाना पड़ा। इससे मांग में कमी आई और मैन्युफैक्चरिंग गतिविधियां पिछले महीने यह सात माह के निचले स्तर पर रही।
आईएचएस मार्केट इंडिया का manufacturing purchasing manager index PMI मार्च में घटकर पचपन दशमलव चार पर आ गया। फरवरी में यह इंडेक्स सत्तावन दशमलव पाँच पर था। पीएमआई में 50 से ऊपर का आंकड़ा वृद्धि, जबकि इससे नीचे का आंकड़ा गिरावट को दर्शाता है। आईएचएस मार्केट की economics associate director Poliana de Lima का कहना है कि उत्पादन, नए ऑर्डर और इनपुट खरीद की रफ्तार सुस्त रही है। सर्वे में भाग लेने वाले लोगों ने कहा है कि कोविड 19 की वजह से डिमांड में कमी आई है। भारतीय मैन्युफैक्चरर्स को अप्रैल का माह चुनौतीपूर्ण लग रहा है। रोजगार के मोर्चे पर अच्छी खबर नहीं मिल रही है। मार्च में भी रोजगार में गिरावट आई है। इस तरह छंटनी का सिलसिला शुरू हुए अब एक साल हो गए हैं। Bureau report, BCN news.
LG electronics smartphone industry से बाहर निकल रही है। इस साल इकतीस जुलाई तक कंपनी अपना स्मार्टफोन बिजनेस समेट लेगी।
एलजी स्मार्टफोन मार्केट से बाहर निकलने वाली दूसरी ग्लोबल कंपनी है। कुछ साल पहले सोनी ने अपना स्मार्टफोन कारोबार बंद किया था। एलजी की तरफ से सोमवार को जारी बयान के मुताबिक कंपनी स्टॉक खत्म होने तक हैंडसेट की बिक्री जारी रखेगी। दरअसल एलजी के स्मार्टफोन यूनिट छह वर्षों से लगातार घाटे में है। इस यूनिट को अब तक बत्तीस हजार नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। पहले एलजी ने यह यूनिट वियतनाम के विन ग्रुप को बेचने की कोशिश भी की थी। Bureau report, BCN news.
विदेशों में खाद्य तेलों में रही बढ़ोतरी के बीच दिल्ली थोक जिस बाजार में आज चुनिंदा खाद्य तेलों के दाम बढ़ गए, जबकि इस दौरान मूंग दाल सस्ती हो गई और गेहूं, गुड़, चीनी समेत चावल के दाम स्थिर रहे।
तेल तिलहन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम ऑयल का अप्रैल वायदा अठारह रिंगिट चढ़कर चार हजार एक सौ पैंसठ रिंगिट प्रति टन पर आ गया। अप्रैल का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी एक दशमलव चवालीस सेंट की बढ़ोतरी के साथ बावन दशमलव अट्ठासी सेंट प्रति पॉट बोला गया। स्थानीय बाजार में ग्राहकी आने से मूंगफली तेल की कीमत तीन सौ सैंसठ रुपए, सोया तेल दो सौ तिरानवे रुपए, सूरजमुखी तेल की कीमत तीन सौ सैंसठ रुपए प्रति क्विंटल के भाव से बढ़ गई तथा नई फसल आने से सरसों तेल दो हजार एक सौ अट्ठानवे रुपए प्रति क्विंटल के भाव से टूट गया।
पाम ऑयल और वनस्पति तेल के दाम अपरिवर्तित रहे। गुड़ चीनी की बात करें तो मीठे के बाजार में चीनी और गुड़ के दाम पिछले दिवस पर स्थिर रहे। वहीं दाल दलहन की बात करें तो दालों में मूंग दाल पचास रुपए क्विंटल सस्ती रही, जबकि शेष दालों के दाम भी स्थिर रहे। अनाज की बात करें तो अनाज में गेहूं, आटा और चावल के दाम पिछले दिवस पर स्थिर बने रहे। Bureau report, BCN news.
Corona virus के संक्रमितों की बढ़ती संख्या और इससे आर्थिक रिकवरी को लेकर चिंता के बीच शेयर बाजार में सोमवार को जोरदार गिरावट देखने को मिली। बीएसई सेंसेक्स आठ सौ सत्तर दशमलव इक्यावन अंक लुढ़क गया, वहीं एनएसई निफ्टी में दो सौ उनतीस दशमलव पचपन अंक की गिरावट आ गई।
बाजार में दोपहर के दौरान वित्तीय शेयरों की अगुवाई में निकली बिकवाली का दबाव इतना अधिक था कि सेंसेक्स एक हजार चार सौ उनपचास अंक लुढ़क कर अड़तालीस हजार पाँच सौ इक्यासी तक नीचे आ गया था, लेकिन इसके बाद निचले स्तरों पर निकली खरीदारी ने गिरावट में 578 अंकों की कमी आ गई। कारोबारियों के मुताबिक देश में कोविड 19 के मामले अनुमान के मुकाबले तेजी से बढ़ रहे हैं। इसके कारण बाजार में बड़ी बिकवाली देखी गई। पहली तिमाही में कंपनियों की आय में गिरावट की आशंका के मद्देनजर शेयरों के ऊंचे मूल्यांकन ने भी चिंता को बढ़ाया है। Bureau report, BCN news.
Dollar के मजबूत होने और कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के कारण घरेलू शेयर बाजार में आए भूचाल से सोमवार को अंतर बैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया अठारह पैसे कमजोर होकर तिहत्तर दशमलव तीस रुपए प्रति डॉलर पर रहा।
इससे पहले रुपया डॉलर के मुकाबले तिहत्तर दशमलव बारह रुपए प्रति डॉलर पर रहा था, जबकि पिछले कारोबारी दिवस यानी शुक्रवार को बाजार में गुड फ्राइडे के चलते कारोबार नहीं हुआ था। रुपया डॉलर के मुकाबले आज 26 पैसे की गिरावट लेकर खुला और सत्र के दौरान यह तिहत्तर दशमलव अट्ठाईस के उच्चतम स्तर और तिहत्तर दशमलव छियालीस रुपए प्रति डॉलर के निचले स्तर के बीच रहा। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
Corona से सहमा बाजार, सेंसेक्स एक हजार चार सौ उनपचास अंक टूटने के बाद आठ सौ इकहत्तर अंक के नीचे बंद। और चुनिंदा खाद्य तेलों में तेजी, मूंग दाल सस्ती, गुड़ चीनी स्थिर।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।